इसे विवात की सुनवाई के दोनों कोट आये थे कोट से निकलने के बाद किसी बात को लेकर 20 सड़क पर इनके बीच जड़प हो गई इसके बाद महिला ने अपनी सहेली के साथ मिलकर पती पर जम कर चपले बरसाई है हाला कि वाइरल वीडियो पर संगजान लेकर हमीरपूर पुलिस ने केस दर्ज किया है पुलिस दोनों की तलास कर रही है मामला हमीरपूर में जिला मुख्याले के सदर बस स्टेंड का है बताया जा रहा है कि कोट में मामले की सुनवाई के बाद पती गाउजाने के लिए बस पकड़ने स्टेंड पर आया था इतने में उसकी पत्नी भी अपनी सहेली के साथ आ गई इस दोरान दोनों की बीच कुछ कहा सुनी हुई और देखते ही देखते पहले सहेली ने चपल निकाल कर महिला के पती को दो तीन चपल जमा दिये इतने में खुद महिला ने भी अपने चपल निकाले और दे दना दन महत 6 सेकंड में 6 चपल बरसा दिये इसके बाद पती को गाली देते हुए दोनों महिलाएं वहाँ से चली गई वीडियो में साफतोर पर दिख रहा है कि जब ये दोनों महिलाएं मार पीट कर रही थी मौके पर भारी भीड जमा हो गई इन में काफी महिलाएं भी थी लेकिन इन में से किसी ने भी बीच बचाओ करने का प्रयास नहीं किया बलकि इसी भीड में कई लोग मुवाइल पर इस घटना का वीडियो बनाने लगे इन ही में से किसी ने एक वीडियो हमीर पूर पुलिस को टैक करके सोसल मीडिया पर अप्लोड कर दिया जानकारी के मुताबिक इस दमपती के बीच दहेज और प्रतार्णा का मामला कोट में लंदित है पिछले दिनों इस मामले में सुनवाई के लिए दोनों कोट पहुँचे थे लेकिन इनके मामले में आगे की तारीक लग गई बताया जा रहा है कि कोट से दोनों अपने अपने घर जाने के लिए निकले थे लेकिन बस स्टैंड पर ही इनकी एक बार फिर मुलाकात हो गई इस दोरान पती ने शायद कोई कमेंट कर दिया जिस से महिला का गुस्टा भड़क गया और उसने सरे बाजार पती की पिटाई कर पूरी भडास निकाल दी पुलिस ने बताया कि सोसल मीडिया पर वाइरल वीडियो के आधार पर केस दर्ज किया गया है पुलिस ने दोनों महिलाओं के साथ उनके पती की भी तरास कर रही है अब ये तक दोनों में से किसी की गिरफतारी नहीं हो सकी है पुलिस ने बताया कि दोनों कोट में तारीक पर आये थे इसी दोरान इनके बीच कोई विवाद हुआ था इतने सुन्दर सुन्दर के निहलाए दुनिहन के रूप में चार्चांद लगाए गंगड़िया संगड़िया संगड़िया प्यार के रिष्टे को और गहरा बनाए संदड़िया आभुषण का चादु है चाए संदड़िया आभुषण संदड़िया आभुषण संदड़िया